हलो दोस्तों आपका स्वागत है अपने यूटूब चैनल पर आज हम 16 दिसंबर को हुए C321 पेपर 1 के EBS के full 30 questions complete करेंगे तो दोस्तों आपका पहला question आया था कुडुक कहां के लोगों की बोलचाल की भासा है तो आपका first option, fourth correct हो जाएगा जारखंड कुडुक जारखंड के लोगों की बोलचाल की भासा है दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगें तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा आपका दूसरा question direction based आया था तो आपका question दिया गया था आपका घर X परिस्तित है जहां आपका विड्याला Y परिस्तित है यद्यपी आपका विड्याला ठीक सामने है परंतु बीच में व्यस्ट राजमार्ग होने के कारण आप सीधे नहीं जा सकते हैं इसलिए आप पहले ठीक उत्तर में 100 मीटर दूर जाते हैं फिर ठीक पस्चिम में 75 मीटर लंबा सुरंग पत पार करते हैं और अंत में आप 100 मीटर दूरी पर ठीक दच्छिड में वाई पर अपने विद्याले पहुंसते हैं वाई पर विद्याले के सापेच एक्स पर आपका घर कहां इस्ते थे तो आपका सेकेंड का ओप्शन तीसरा सही हो जाएगा 75 मीटर ठीक पूर्व में आपका फट कोशन आया था कोई रेल गाड़ी नागर कोल से 5 जुन 2020 को प्राता 4 पंदरा बजे स्टेशन छोड़कसा जुन 2020 को प्राता 3 पंदरा बजे गांधी धाम पहुंसती है रेल गाड़ी द्वारा चली गई दूरी 2640 किलो मीटर है यात्रा की अबधी में रेल गाड़ी की ओसत चाल किलो मीटर पर घंटा में लगभग डैश है तो आपका थार्ड को ऑप्शन 56 करेक्ट हो जाएगा आपको इसमें average speed find करनी थी तो average speed का formula होता है total distance upon total time आपका fourth question आया था बिहार के लोगों के लिए मधुमक्खी पालन प्रारंब करने की सबसे अच्छी अवधी कौन सी है तो आपका fourth option दूसरा सही हो जाएगा अक्टूबर से दिसंबर आपका fifth question आया था वेलक्रो का उप्योग बहुत सी चीजों को एक दूसरे के साथ चिपकाने में किया जाता है निम्न लिखित में से किसने प्रकृती से प्रेड़ा लेकर वेलक्रो को बनाया था तो आपका fifth option तीसरा सही हो जाएगा जॉर्ज मिन्स्ट्रल आपका sixth question आया था निम्न लिखित में से कौन भारत का संग सासित प्रदेश है तो आपका sixth option फूर्थ सही हो जाएगा जम्मू और कस्मीर आपका seventh question आया था हमारे देश के नीचे दिये गए राज्यों में से किसमें अल्मूनियम की खान है तो आपका seventh option पहला सही हो जाएगा उडिसा आपका eighth question आया था ब्रेल लिपी में मोटे कागज पर उभरे हुए बिंदू बने होते हैं ये लिपी डैश पर आधारित होती है तो आपका eighth option दूसरा सही हो जाएगा छे बिंदूओं आपका ninth question आया था प्याज की फसल उगाने के लिए कई तरह के कार करने होते हैं नीचे दिये गए चरणों पर विचार कीजिए और वह विकल्प चुनिये जिसमें इन चरणों को सही करम में दिया गया है तो आपका ninth option पहला सही हो जाएगा A, C, D, E, B मिर्दा को खोद कर नरम बनाना उसके बाद बीज बोना उसके बाद खरपतवार हटाना उसके बाद प्याज को खाड़ कर निकालना और उसके बाद प्याज की उपर की सूखी पतियों को काटना आपका tenth question आया था हमारे देश में एक स्थान है जिसे सीत मरुस्तल कहते हैं यह चेत्र उचा सूखा और समतल है यह चेत्र कहां इस्तेत हैं आपका tenth option फूर्थ सही हो जाएगा लेह लद्दाक आपका eleven question आया था नीचे दिये गए फलों और सबजियों में से उन्हें चुनिये जिनमें बीज होते हैं करेला, खीरा, चीकू, भिंडी, प्याज, नासपाती, आलू, टमाटर तो आपका eleven का correct option फ़र्ड सही हो जाएगा करेला, खीरा, चीकू, भिंडी, नासपाती और टमाटर आपका 12 question आया था, नीचे दिया गया कौन सा जन्तु भालू जैसा दिखता है, परन्तु भालू नहीं है, ये दिन के लगबग 17 घंटे व्रच्छों की साखाओं से उल्टे लटक कर सोकर बिताता है और उसी व्रच्छ की पत्तियों को खाता है, इस जन्तु की ओसत आयू, 40 वर्स है, तथा आपने पूरे जीवन में ये मुश्किल से 8 व्रच्छों पर ही घूमता है, तो आपका 12th option, 4th सही हो जाएगा, Sloth आपका 14th question आया था, हमारी प्रत्वी गलोब की भाती गोल है, वास्तों में प्रत्वी पर उपर या नीचे कुछ नहीं होता, ये सब सापेच है, हम भारत के लोग वास्तों में प्रत्वी के प्रस्ट पर नीचे दिये गए, जिस देश की लोगों के सापेच उल्टे करने के लिए कोई किसान उर्वकों और कीट नासकों का आधिक में उप्योग करके खेतों में बार बार धान की फसल उगा रहा है, इस नित प्रियोग से उसके खेतों की मिटी टेस्ट बन जाएगी, तो आपका 15th option 4th सही हो जाएगा, अंतिता किसी भी फसल को उगाने के लि इमों में से 4 को सही ढंक से प्रस्तुत करता है, तो आपका 16th option दूसरा सही हो जाएगा, परिवार और दोस्त, पानी, भोजन और यात्रा, आपका 17th question आया था, सचार्थी के पोर्टफोलियो बनाने के लिए अच्छे तरीके क्या है, तो आपका 17th option 4th correct हो जाएगा, A, C और D, एक विशिस्ट कारण के अधार पर पोर्टफोलियो में सामिल किये जाने वाले काम का चैन करना, चात्र से अपने काम का चैन करवाना और उसको अपने पोर्टफोलियो में सामिल करवाना, एक समय अवधी में चात्रों के कामों के विभिन इस्तरों को एकत्र करना, आपक 18th option 4th correct हो जाएगा EBS का पार्ट करम में विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और पर्यवरण सिच्छा का एक ही करण है दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगें चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजेगा आपका 19th question आया था एक EBS सिच्छक अपने सिच्छार्तियों को पडोस में इस्तेमाल होने वाले विभिन इंधनों पर एक सर्वेच्छण करने को कहता है इस सर्वेच्छण के संचालन के दौरानिमन लिखित में से कौन सी प्रक्रिया कोसल विक्सित की जा सकती है तो आपका 19th question तीसरा सही हो जाएगा recording और सुनने के कौसल आपका 20th question आया था सीखने के लिए सतत आकलन के आवस्चक तत तो क्या है तो आपका 20th question तीसरा सही हो जाएगा केवल B और C इसे सीखने की इस्तती में निहित किया जाना चाहिए ये सिख्षिकों को उनकी सिख्षड अधिगम विधी को समायोजित करने की गुंजाईस प्रदान करता है आपका 21st question आया था हुनाल ने कपडों की बंधेज की रंगाई पर कारशाला करने के लिए अपने विद्याले में एक स्थानी कारीगर को आमंतरित किया इस्थानी कारीगर को आमंतरित करने के उदेश निम्ल खित में से इसके अतरिक्त है तो आपका 21st option तीसरा सही हो जाएगा सिख्षार्तियों को इस्थानी भासा सीखने में मदद करना आपका 22nd question आया था महर के पास कच्छा में कुछ विद्यार्थी है जो प्राकर्ति का आपदा कारण अपने मूल इस्थान से विस्थापित हो गए है और उन्हें विद्याले वातावरण में समयोज़त करने में समस्या है एक EBS इच्छा के रूप में आप तो आपका 22nd option फूर्थ स्करेक्ट हो जाएगा उन्हें अनस च्छार्तियों के साथ बाचीत करने में मदद करेंगे और उनकी कहानियों को भी साजा करेंगे आपका 23rd question आया था संसाधन के रूप में समुदाय का उप्योग करने का तर्क यह है कि तो आपका 23rd option तीसरा सही हो जाएगा समुदाय की अपनी बच्चों के अदगम में हिस्सदारी होती है और इसमें उन्हें सामिल होने की जरूरत है आपका 24rd question आया था आरूही ने अपने सच्छार्तियों को अपनी कच्छा का मान्चित्र खीचने बनाने को कहा ये क्रिया कलाप डैश का विकास करने में सहायक होगा तो आपका 24th option तीसरा सही हो जाएगा अभी विन्यास और सापेच इस्ति की समझ आपका 25th question आया था निमलिखित में से क्या पाठचर्या के विकास के लिए मार्ग दर्सक सिधान्त नहीं है तो आपका 25th option तीसरा सही हो जाएगा परिच्छा को आसान बनाना आपका 26th question आया था EBS में सिचार्थियों के आकलन करते समय बचना होगा तो आपका 26th option 4th सही हो जाएगा आकलन करते समय तकनीक की भासा के उपयोग करने से दोस्तों आप Quescean में एक बारी जरूर। ध्यान दिया करें, Ques Alpha में पूछा क्या गया है? तो इसमें पूछा गया था, आकलन करते समय किस से बचना होगा? इसलिये आपका Option 4th Correct हो जाएगा आकलन करते समय तक्निक वासा के अपयोग करने से आपका 27 कोश्चन आया था रोनाल्ड रॉस के बारे में कच्छा पांचवी में कहानी है जिनको 1902 में चिकित्सा के लिए नोबल पुरुसकार मिला था जब उन्होंने सिकंदराबाद के अस्पताल में काम करते हुए ये खोजा की मच्छर मलेरिया फैलाते हैं उन्होंने अपने सब्दों में बताया कि कैसे उन्होंने मच्छरों का पीछा करते हुए समय बिताया मच्छरों के पेट को खोलने के लिए उसे काटा और उसका सूच में दर्सी के नीचे अवलोकन किया रोनाल्ड रोज की कहानी को ईवियस में सामिल करने का क्या उदेश होगा तो आपका 27 का उप्षिन दूसरा सही हो जाएगा A.C.D. सच्छार्तियों को विग्यानिक प्रक्रियाओं के बारे में समझने में मदद करना सच्छार्तियों को विभिन्न खोजों के बारे में अधिक रोमांचक कहानियों को इखटा करने के लिए प्रत्साहित करना विग्यान के इतिहास की सराहना करना आपका 28 कोश्चन आया था भूशड अपनी कच्छा दुतिय की भासा की कच्छा में थीम यात्रा को एक ही करतकला चाहते हैं आपके संसाधन का सुझाओ देंगे जो कच्छा में संपाधन के लिए सबसे उप्युक्त है तो आपका 28 कोश्चन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा बच्चों के यातायाद पर अपने अनभव आपका 29 कोश्चन आया था एवियस कच्छा में यात्रा परोस में एक भिकारी लड़के के बारे में अपने अवलोकन को साज़ा करती है और जानना चाहती है कि उसके माताय पिता उसे स्कूल क्यों नहीं भेशते एक सिच्चक के रूप में आप सिच्चार्थी को कैसे जवाब देंगे तो आपका 29 कोश्चन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा उसके अवलोकन की सराहना करेंगे और पूरी कच्छा में इस चर्चा को करेंगे आपका 30 कोश्चन आया था खेल और पहलियां EBS के सिच्चड और अधिकम के महतपूर हिस्से हैं क्योंकि तो आपका 30 कोश्चन तीसरा सही हो जाएगा वे सिच्चार्थियों को अपने आप स्वरूप खोजने देती हैं दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगते हैं और चैनल को शेयर भी कर दिया करें हलो दोस्तों आज हम 16 दिसंबर को हुए C.T.21 पेपर 1 के CDP के फुल 30 कोश्चन कंपलीट करेंगे तो दोस्तों आपका पहला कोश्चन आया था निम्न लिखित में से कौन सा कथन व्यक्ति के विकास की प्रक्रिया के बारे में सही है तो आपका 1 का आप्शन तीसरा सही हो जाएगा विकास की प्रक्रिया में सांस्कृतिक विवित्ताएं होती है दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगें चनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा वीडियो को लाइक भी कर दीजेगा आपका सेकंड कोश्चन आया था निम्न में से कौन सा प्रशन बच्चों में विवेच नातमक चिंतन को बढ़ावा देने का उधारण है तो आपका सेकंड कोश्चन पहला सही हो जाएगा पता करो की तटीय इलाकों में रहने वाले लोग क्या खाते हैं वा क्यों आपका थार्ड कोश्चन आया था विकास का चरणीय सिध्धान्त निम्न लिखित नियमों में से किस पर इसपस्ट रूप से जोर देता है आइस तेस थियूरी आफ डवलाप्मेंट एक्स्प्लीसिटी आपका फूर्थ कोश्चन आया था निम्न में से कौन से कारकों द्वारा विद्यालियों में बच्चों का आधिगम से जुडाव प्रभावित होता है तो आपका फूर्थ का आप्शन तीसरा सही हो जाएगा फर्स सेकेंड थर्ड और फूर्थ पारिवारिक समाजी करण सम आपका फिप्ट कोश्चन आया था जीन पियाजे के अनुसार पूर्व संक्रियात्मक चरण में बच्चे निम्न में से क्या कर पाते हैं तो आपका फिप्ट कोश्चन दूसरा सही हो जाएगा प्रतिकात्मक खेल मेक बलीव पले आपका सिक्स्ट कोश्चन आया था एक छोटी बालिका पतिकात्मक खेल कर पाती है पर अभी दूसरे व्यक्ति का दर्ष्टिकोर नहीं समझ पाती है और उसके नियंतरन से बाहर की गटनाएं उसे असानी से परिशान कर देती है जीन पियाजे के दौरा सु क्रियात्मक प्री ऑपरेशनल आपका सेवंत कोश्चन आया था निम्न में से कौन साबीलच्छड कोलवक के नैतिक विकास मौडल में समले था है तो आपका सेवंत कोश्चन पहला सही हो जाएगा नैतिक विकास के चरणों का स्वरूप सार्व भौमिक होता है आपका एट कोश्चन आया था ले वगोट्सकी के अनुसार निम्न में से किसके लिए समीपस्त विकास छेत्र का इस्तेमाल करना चाहिए तो आपका एट को आप्शन पहला सही हो जाएगा सिछण और मूल्यांकन टीचिंग एंड असिस्मेंट आपका नाइन्थ कोश्चन आया था एक विशिस्ट संप्रते को पढ़ाने तो एक अध्यापी का बच्चे को आधा हल किया हुआ उधारण देती है ले वगोट्सकी के अनुसार अध्यापी का किस रणनीती का इस्तेमाल कर रही है तो आपका नाइन्थ कोश्चन दूसरा सही हो जाएगा पाड़ इसका फोल्डिंग आपका टेंथ कोश्चन आया था निमन लिखित में से कौन से अभीवरत्ती एक प्रगती सील कच्छी है माहल के अनुसार नहीं है तो कोश्चन में पूछा गया है नहीं है तो आपका टेंथ कोश्चन फोर्थ सही हो जाएगा अध्यापक द्वारा बा अनुसासन कायम करना तो आपका उप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा मैंटेनिंग एक्स्टरनल डिसिप्लिन बाइदा टीचर आपका इलाइवन्थ कोश्चन आया था यह महत पूड है कि कोई अध्यापक बच्चों को बुद्धी लब्धी के अधार पर इस्तिर समोहों में प्रथक ना करें क्योंकि it is important that the teacher does not segregate children into fixed group based upon IQ as तो आपका option फोर्थ करेक्ट हो जाएगा बुद्धी लब्धी संकल्पना इस्ताई नहीं है और यह बच्चों को चिन्हित करने के लिए जिम्मेदार हो सकती है the concept of IQ is not stable and it also leads to labeling of children आपका 12th question आया था Harvard Gardiner के सिधान्द के अनुसार एक अच्छा में तरह तरह की अध्यापन रड़नीतियों का इस्तिमाल होना जरूरी है क्योंकि according to Harvard Gardiner theory it is important to have a variety teaching modes within a classroom because तो आपका 12th option पहला सही हो जाएगा ये बहु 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 दिक्ता को निस्पादित करने में मददगार है it helps exercise multiple intelligences आपका 13th question आया था डेड़ से धाई साल की उम्रे के बच्चों द्वारा अकसर उचारत दूई सब्दी है उचारणों को क्या कहा जाता है तो आपका 13th option दूसरा सही हो जाएगा तार प्रेशित वाच्चन टेलिग्राफिक स्पीच आपका 14th question आया था पुरु समानिता दिमाग से सोचते हैं और महिलाएं अपने हिर्दय से सोचते हैं ये कथन क्या दरसाता है तो आपका 14th option दूसरा सही हो जाएगा लैंगिक रूडिवाद जेंडर स्टीडियो टाइप्स दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगे हैं चैनल को सबस्क्राइब जरूर कीजेगा वीडियो को लाइक भी कर दीजेगा आपका 15th question आया था एक प्रगती सील कच्छा में निम्न लिखित में से कौन सी मुल्यांकन वीडिका इस्तिमाल नहीं होता होगा विच आप दा फॉलोविंग एसेस्मेंट स्टैटिजीज वुड नौट यूज इन आप रोग्रेसिव क्लासरूम तो आपका 15th option तीसरा सही हो जाएगा केवल मानक निर्देशित मुल्यांकन पर आस्र है कोश्चन में पुछा गया था इस्तिमाल नहीं होता है इसलिए आपका option तीसरा सही हो जाएगा केवल मानक निर्देशित मुल्यांकन पर आस्र है आपका 16th question आया था वंचित और हासिये पर इस्तिस समूहों की भासा और संस्कृति को स्कूली पाठिक्रम में समावेशित करने से एक अध्यापक क्या सुनिश्चित कर सकता है तो आपका 16th option दूसरा सही हो जाएगा सिच्छा में साम्यता एक्कूटी इन एडुकेशन आपका 17th question आया था परियाप्त समर्थन प्रदान करने के बावजूद एक अच्छा में एक विद्यार्थी गड़ती क्रियाओं को समझने में निरंतर चुनोतियों का सामना करता है इसकी वज़य क्या हो सकती है तो आपका 17th option दूसरा सही हो जाएगा समप्रेशन है तू मुख्यता मौखिक माध्यम पर ही आसरित होना कोश्चन में पुछा गया था प्रभावी रड़ देती नहीं है इसलिए आपका option फोर्थ सही हो जाएगा समप्रेशन है तू मुख्यता मौखिक माध्यम पर ही आसरित रहना आपका 19th question आया था निम लिखित में से किस कच्छी है प्रक्रिया का विसलेशन किसी अध्यापक के वंचिस समोहों के प्रती गडित गूर पूर्वा ग्रहों को उजागर कर सकता है तो आपका 19th option पहला सही हो जाएगा लिंग जाती और आर्थिक स्रेडी के अधार पर निधारत आशन व्यवस्था seating arrangements done on the basis of gender caste and class आपका 20th question आया था कच्छा में सजनात मक्ता को बढ़ावा देने के लिए विद्यार्थियों को कैसे अफसर प्रदान करने चाहिए तो आपका 20th option दूसरा सही हो जाएगा मौली खोज और सोच को प्रतसाहित करने के encouraging, original, discovery and thinking आपका 21st question आया था एक संरचनात मक्त अच्छा में बच्चों की संग्यनात मक्त सह बागिता को किस प्रकार सुसाधित किया जा सकता है तो आपका 21st option तीसरा सही हो जाएगा बच्चों के वारतालाब दौरा, अध्यापक के संवेगो दौरा, बच्चों के सकारातमक परसपर संबंध हो दौरा आपका 22nd question आया था बच्चों के आसफलता अक्सर विद्याले के आसफलता होती है निम्न में से कौन सा खतन इस वाकिका समर्थन करता है तो आपका 22nd option दूसरा सही हो जाएगा बच्चे इसलिए आसफल होते हैं क्योंकि विद्याले बच्चों के सीखने के विविद गतियों को ध्यान में नहीं रखते हैं आपका 23rd question आया था किसी संप्रत्य के प्रासंगिक और अर्थपूर होने के लिए क्या आवस्यक है तो आपका 23rd option दूसरा सही हो जाएगा बच्चे के जीवन सम्मंदित समाजिक परिपेच से जोड़ कर पढ़ाना लिंक्ड विद दा सोसल कॉंटेक्स्ट आफ दा चाइल्ड्स लाइफ आपका 24th question आया था एक अच्छा में बच्चों के आसफलता के भय को दूर करना क्यों जरूरी है तो आपका 24th option तीसरा सही हो जाएगा आसफलता और तूर्टियां बच्चों के अधिगम का स्वभाविक हिस्सा है आपका 25th question आया था अक्सर ये तर्क दिया जाता है कि पुरुसकार देना अधिगम करताओं को अभी प्रेरित करने का उत्तम तरीका नहीं है क्योंकि तो आपका 25th option पहला सही हो जाएगा इससे आंतरिक अभी पेरिना छीड होती है question में पूछा गया था उत्तम तरीका नहीं है इसलिए आपका option पहला सही हो जाएगा इससे आंतरिक अभी पेरिना छीड होती है दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगें चनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजेगा आपका 26th question आया था निमने में से आभी लच्छनों का कौन सा समूर उत्तम समस्या समाधान करताओं को इंगित करता है तो आपका 26th option पहला सही हो जाएगा सजनातमक्ता पतिक्रियातमक अनम्मिता की कमी अपसारी चिंतन, क्रियेटिविटी, लैक आप रिस्पॉंसेट, डाइवर्जेंट थिंकिंग आपका 27th question आया था सिच्छक का विचार है कि विद्यार्थियों की खास कर सुविधा वंचित वर्ग के सफलता एवं आसफलता अक्सर उनके अधिगमवा अभिपेणा को प्रभावित करती है इस अंदर्व में निम्न में से कौन सा कथन सही है तो आपका 27th का उप्शन पहला सही हो जाएगा सिच्छक की आप रिच्छाएं बच्चों के सीखने को बेहत प्रभावित करती है आपका 28th question आया था सिच्छक कच्छा में सकारात्मक रूप से सीखने का वाता वरण किस प्रकार सुनिश्चित कर सकते हैं तो आपका 28th का उप्शन तीसरा सही हो जाएगा बच्चों के समवेगों को सीखने की प्रक्रिया का हिस्सा बना कर कोश्चन में पुछा गया था किस प्रकार सुनिश्चित कर सकते हैं इसलिए आपका उप्शन तीसरा सही हो गया बच्चों के समवेगों को सीखने की प्रक्रिया का हिस्सा बना कर आपका 29th question आया था क्या एक सिच्छक को कच्छा में एक सत्ता धारी व्यक्ति के रूप में देखा जाना चाहिए जिससे कोई चुनौती ना दे सके तो आपका 39th question तीसरा सही हो जाएगा नहीं विद्यार्थी ऐसे सिच्छकों से प्रश्ण पूछने में हिचकते हैं जिससे उनकी समप्रत्याइक इस पस्ता में कमी रह जाती है आपका 30th question आया था कच्छा में परिचर्चा के दौरान क्या एक सिच्छका को विद्यार्थियों के गलत उत्तर सही करने चाहिए तो आपका 30th option दूसरा सही हो जाएगा नहीं बच्चों को अभिव्यक्ति करने के लिए प्रोचसाहित करना चाहिए गलत होने की चंता के बिना दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगते हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा वीडियो को लाइक भी कर दीजेगा थैंक्यू फर वाचिंग दा वीडियो